आप सभी का स्वागत है संगर्शील जनसेवा केस का इक्रम आज हम आपको एक ऐसे व्यक्तितु से मुलाका कराएंगे जिसने अपने जीवन में संगर्श को अपना कर राजनीती का दामन थामा जिसने समास सेवा को ही आधार बना कर राजनीती का दामन थामा और उस जगे पर रादिती का दामन थामा जहां पर संघर्ष करना कठी थी। जहां पर चुनौतियां जादा थी। जहां विकास का नाम बहुत दूर दूर तक धरातल के पास था ही गढ़े में चला गे। उस गढ़े से निकाल कर धरा पर लाने का नाम अब अरुन सिंग हो चुका है। अरुन ने जिस प्रकार से नौजवान पन का साहस दिखाया और जिस प्रकार से उन्हों ने जंता के बीच अपनी बैठक बनाई और लगातार काम करते नजर आये उसी का नतीजा ये हुआ कि 2015 में प्लाक प्रमुग बढ़े और उसके बाद तो फिरपद के बाद जो काम किया है वो सामने है। हर जगा सिला नास के माध्यम से ये साबित कर दिया कि काम का प्रमान अगर चाहिए तो आप जगे पर चले जगे और आपको इसके काम के प्रमान विसाफ नदर आद हम आपको मुलाते हैं आरुन सिंग के पूरे वहतिक आरुन सिंग नवाब गंच के बलाग परमुक एक ऐसा नाम जिसने ऐसी धरा पर काम शुरू किया जहाँ पर काम करना कटीं था जहाँ पर विकास बहुत दूर था और आविवस्था बहुत जादा नस्दीक जहाँ पर समाजिता के नाम पर समाजिता की आड़ में और समासिवा की आड़ में गुंदई कायम थी वहाँ पर काम करने में सफल रहे अरुन सिंग ने उस विवस्था को बदलने में अपना फूरा प्रयास किया जिस विवस्था में आम आद्मी प्रिस्ता था, आम आद्मी तब्ता, आम आद्मी के आवाज दावाई जाता, अरुन सिंग के सामने सबसे बहले चुनौती थी, विकास और दूस्त्री चुनौती थी वहां कि आवेवस्था को दूर करके उससे लड़ना, लेकिन अरुन ने उन सब विवस्थाओं से लड़कर, आवेवस्थाओं से लड़कर अपने आपको सावित करने और उस विकास की धरा को चाहां जो खोच चुका था, उसको वापस लाने में अमने पुड़ा प्रयास की, और उसी कंतिजा है त्याच, धार्मिक्ता के नाम पर दूर, आवेव नीति नियत के नाम पर भारती सब्धान को अपनाते हुए उस वाप, वो नाम है अरुप, बहुत ज़द हम सीधी बात के कारिक्रम से उनके कई सवालों के जवाब का आपके साविर, आरुप से इस संगर्शिय के इस कारिक्रम में बिलाल इतना ही, फिर मिलेंगे आपको एक नाइब coyको में ऊड़िस से उनके कि इस संगर्ड़को नाइब को सब्सक्रम में आपको यह को आपको दोम κιन आपको से लके उख़को थाथवड़ आपको से अगयो दोगी..?